पूरे विश्व में 10 लाख से ऊपर महिलाएं हर साल बार्थोलिन ऐब्सेस से पीड़ित होती हैं और कुछ केसेस में treatment सही न होने की वजह से यह प्रॉब्लम बार बार होती है। नमस्कार, मैं Dr Pallavi Agrawal. आज मैं बात कर रही हूँ बार्थोलिन ऐब्सेस के बारे में। जब मैं बार्थोलिन ऐब्सेस की बात कर रही हूँ तो सबसे पहले हमें समझना ज़रूरी है बार्थोलिन सिस्ट के बारे में। बार्थोलिन सिस्ट एक मटर के दाने जितनी बड़ी ग्लैंड्स होती हैं जो योनि मार्ग के बाहरी हिस्से में होती हैं। इनकी जो डक्ट्स यानी इनकी जो ओपनिंग होती है वो योनि मार्ग के अंदर खुलती है और इनका काम होता है हल्का पतला तरल पदार्थ सिक्रीट करना, जो कि वेजाइनल लुब्रिकेशन यानी वेजाइना में चिकनाहट का काम करती है। क्योंकि वेजाइनल मार्ग पर है इसलिए डक्ट्स के ब्लॉक होने की संभावना ज़्यादा होती है उस एरिया में होने की वजह से। जब भी ये डक्ट ब्लॉक होती हैं तो जो ग्लैंड से सिक्रीशन योनि मार्ग में जाना चाहिए वो जा नहीं पाता और ग्लैंड धीरे धीरे करके वो कलेक्शन इकट्ठा करती जाती है, जिसकी वजह से ग्लैंड धीरे धीरे करके मोटी होती जाती है और बढ़ती जाती है। एक मटर के दाने जितनी बड़ी ग्लैंड कई बार बड़ी होके एक नींबू के साइज जितनी भी हो सकती है और जब इसमें मवाद पड़नी शुरू हो जाती है तो जो लक्षण आते हैं वो होते हैं दर्द, बुखार, चलने फिरने में दिक्कत, बैठने में दिक्कत। यह ऐसा समय है कि आपको तुरंत अपने डॉक्टर को संपर्क करना है, क्योंकि धीरे-धीरे करके ये साइज़ बढ़ेगा और ये हो सकता है कि यह ग्लैंड अपने आप फूट जाए। जब ये फूटती है तो आपको इमीडिएट पेन रिलीफ हो जाता है, लेकिन अपने आप फूटने की वजह से एक या दो महीने बाद दोबारा बनने की संभावना बहुत ज़्यादा हो जाती है। अब हम आएंगे इस टॉपिक पर कि जब बार्थोलिन ऐब्सेस बन गई है तो हमें डॉक्टर के पास पहुंच के हमारा इलाज क्या होगा। जब भी बार्थोलिन ऐब्सेस बनती है तो इलाज हमेशा सर्जिकल होता है, यानी कि ऑपरेट करना पड़ता है, दवा गोलियों से यह ठीक नहीं होती है। सर्जरी तीन चार तरह की होती है, इंसिजन एंड ड्रेनेज, marsuplization या फिर इंसिजन के साथ सिल्वर नाइट्रेट एप्लीकेशन या फिर सिस्ट रिमूवल। लेकिन जो सबसे कॉमन तरीके से परफॉर्म की जाती है वो marsuplization होती है। marsuplization में हम उस सिस्ट के ऊपर हल्का चीरा देते हैं, पूरी मवाद निकाली जाती है और सिस्ट को इस तरह से सिला जाता है कि एक हल्की सी ओपनिंग बनी रहे जिससे दोबारा डक्ट ब्लॉक ना हो। यह सबसे कॉमन तरीका है बार्थोलिन ऐब्सेस को ठीक करने का। मोटे-मोटे तौर पे आपको एक दिन का हॉस्पिटल में स्टे लगता है और यह प्रोसीजर स्पाइनल यानी पीठ में सुई लगा के आधी बेहोशी में होता है। बात आती है बार बार बार्थोलिन ऐब्सेस की। कई बार कुछ केसेस में हमें ये भी देखने के लिए मिलता है कि marsuplization होने के बावजूद भी दोबारा से बार्थोलिन ऐब्सेस उसी साइड में बन गई। उस केस में हमें पूरी बार्थोलिन ग्लैंड को निकालना पड़ता है जिससे कि बार बार बार्थोलिन ऐब्सेस ना बने। यह अपने आप में थोड़ा बड़ा प्रोसीजर है, इसमें हॉस्पिटल स्टे दो दिन का लगता है।
आखिरी क्वेश्चन जो मन में आता है वो ये आता है कि क्या ये सेक्सुअल एक्टिविटी से रिलेटेड है, क्या ये सिर्फ मैरिड फीमेल्स में होता है? नहीं, ऐसा नहीं है, ये अनमैरिड फीमेल में भी हो सकता है। हाँ, ये रिलेटेड टू हाइजीन ज़रूर है, इसलिए जब भी बार्थोलिन ऐब्सेस होती है तो आपको प्रॉपर हाइजीनिक कंडीशन में रहने की सलाह दी जाती है। आखिरी बात, बार्थोलिन सिस्ट क्योंकि दोनों तरफ होती हैं, दो ग्लैंड होती हैं, तो ऐसा भी हो सकता है कि आपको राइट साइड में हुआ और उसके बाद अगले साल आपको लेफ्ट साइड में हो जाए। तो ये recurrent bartholin cyst नहीं है। रिकरेंट यानी कि बार बार जो बार्थोलिन एब्सेस हो रही है वो अगर एक साइड में हो रही है तभी हम उसको रिकरेंट मानते हैं। धन्यवाद। बार्थोलिन एब्सेस से संबंधित आपको कोई भी जानकारी चाहिए हो तो मेरे को कमेंट बॉक्स पर शेयर करें।